Factors by which sensitivity of moving coil galvanometer can be increased तो आप moving coil galvanometer की sensitivity को कैसे बढ़ा सकते हैं? पहला point, by increasing number of turns n of the coil तो पहला factor किया है? आप किसी भी sensitivity का formula देख लें उसमें number of turn numerator में हैं तो अगर आप n को बढ़ाते हैं, तो आपकी sensitivity क्या हो जाएगी? इंक्रीज हो जाएगी. पर एक problem है, वोई कहता है sensitivity बढ़ानी है, number of turn 100 है, चला 200 कर देते हैं, चला 400 कर देते हैं, चला 4000 कर देते हैं, अरे इतना सा galvanometer है, कितने लपेट, कितना ही लपेट होगे उसमें? पता लगे, इतना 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 कितना इतना करना है, तो यह भी नहीं कर सकते, और भी problem है, बल्की हो जाएगा एक तो और दूसरा, इसके अंदर क्या problem है, रिजिस्टन बढ़ जाएगी, जितनी तारें यूज करोगे, एंज जादा करोगे, उसके रिजिस्टन बढ़ जाएगी, मेजर कितना करना है, 0.02 मिलियंपेर, रिजिस्टन कितनी है, एक हजार ओम, तो क्या निकलेगा, इतनी तो वोल्टेज मी नहीं होगी आपको देने के लिए, तो आप वो भी practically possible नहीं है, तो ठीक है, आप कुछ लिमिट तक sensitivity को increase कर सकते हैं, by increasing number of turns, पर यह नहीं है, कि आप जितने margin number of turns लेते रहें, और sensitivity जितनी margin increase करें, बहुत और factors भी आ जाएंगे, पर हाँ, n increase करने से ऐसा हो सकता है, तो but n cannot be increased beyond a particular limit, because it will make galvanometer bulky and will increase the value of resistance, और problem है, दूसरा, by increasing magnetic field, तो कोई कहता है, ठीक है, n तो बढ़ा दो, साथ में magnetic field भी बढ़ा दो, क्योंकि जब magnetic field बढ़ेगा, तो numerator में यह भी, area भी numerator में है, तो जब magnetic field बढ़ेगा, तो obviously उसमें sensitivity बढ़ेगी, तो magnetic field बढ़ाने के लिए काम कर सकते हो, magnet plane लेने के बजाए, आप horseshoe लो, उसमें strong magnetic field लेंगे, तो आप magnet क्या लेंगे, strong horseshoe magnet लेंगे, और उसको लपेटेंगे, coils को लपेटेंगे, किस के उपर, soft iron core के उपर, soft iron core हम अगली chapter में डिसक्स करेंगे, magnetic material है, जब यह external magnetic field में पढ़ा ह बन जाता है, मालब एक तो magnet का magnetic field उपर से खुद उसमें जाके खुद magnet बन जाता है, तो और strong magnetic field लेंगे, जिसे और टोर्क लेंगे, तो इसलिए हम soft iron core को इसमें यूज भी करते हैं, नेक्स है, by increasing area of the coil, अब एरिया की लिमिटेशन है, अब एरिया की लिमिटेशन है, अब समझ में आ रहे है, हाँ, कुछ area increase करके, you can increase the sensitivity, by decreasing the torsional constant, torsional constant, k क्योंकि denominator में आता है, तो आप k को decrease करके sensitivity को क्या कर सकते है, increase कर सकते है, क्या ये point clear है यहां तक?